रोटी वाले की सफलता गगन एक गरीब भिखारी था वो रेलिवे स्टेशन पर भीक मांगता था और जब भी भहुत भूग लगती तब गुर्दवारा जाकर लंगर खाता वो रोज ऐसा करता और अपना पेड भरता था एक दिन उसने गुर्दवारे में लोगों को रोटी बनाते देखा और सोचा मैं हमेशा यही खाना खाता हूँ क्योना मैं भी रोटी बना के सेवा करूँ ऐसा सोच वो एक आदमी से पूस्ता है जरा सुनिये क्या मैं यहां रोटी बनाने में मदद कर सकता हूँ तेजी से रोटी बना देता है अब हर रोज गगन भीक मांगना छोड़कर सेवा में लग जाता है उसकी भक्ती और सेवा से सब बहुत खुश होते हैं कई दिन भी जाते हैं और गगन रोटी बनाता रहता है गुर्द्वारे में सबी लोग उसे अपनी खुद की दुकान खोलने को कहते है अरे भाई गगन सारा दिन सेवा करते रहते हो तुम रहते कहा हो तुमारा घर कहा है मेरा दुनिया में कोई नहीं है मैं अनात हूँ पहले भीक मांगता था और यहां रोटी खाकर पेट भर लेता था पर अब मैं भीक नहीं मांगता बस सेवा करता हूँ और परशाद समझ कर खा लेता हूँ और रेलवे स्टेशन पर जाकर सो जाता हूँ अरे भाई कोई काम शुरू कर लो अभी तुमारी उमर ही क्या है पैसा कमाओ और घर बसालो पर मुझे कोई काम नहीं आता अरे तुम से अच्छी रोटियां कोई नहीं बना सकता रेलवे स्टेशन पर अपना रोटी का ढाबा खोल लो यह ख्याल अच्छा है चलो कोशिश करत और गगन डेलवे शेशन पर रोटियों की दुकान खोलता है उसकी बनाए रोटियां सभी को बहुत अच्छी लगती है दीरे दीरे काम के साथ उसकी कमाई भी बढ़ने लगती है लेकिन वो अपने काम के साथ साथ गुर्दवारे में सेवा करना नहीं भूलता इस टमाटर वाली की सफलता चंदन नगर में उशा नाम की एक औरत अपने पती और बच्चों के साथ रहती थी उनके पास जमीन का एक तुकड़ा था जिस पर वह टमाटर उगाते और गली गली जाकर बेशते थे उशा इस काम में अपने पती की पूरी मदद करती थी वह टमा टमाटर अरे टमाटर वाली टमाटर कैसे दिये बीस के दो किलो है बहन जी ठीक है पाच किलो दे दो उशा उस औरत को टमाटर दे कर आगे निकल जाती है उशा का पती उससे कहता है अरे वह उशा तुमारी तो काभी चलती है मार्किट में जब भी तुम आती हो नए नेक र करने का तरीका उन दोनों का वैपार सही चल रहा था एक दिन जब उश्या का पती मार्किट से वापिस आया क्या हुआ जी इतने उदास क्यों लग रहे हो और ये टमाटर यहां आज बिक्री नहीं हुई क्या हाँ कुछ ऐसा ही समझो मार्किट में बाहर से काफी टमाटर आये हैं और वह टमाटर हमारे टमाटरों से सस्ते हैं इसलिए हमारी विक्री कम हुई है लेकिन हमारे टमाटर तो काफी अच्छे हैं और ताजे भी है जी हाँ लेकिन वह लोग टमाटर को कोल्ड स्टोरेज में रखते हैं और समय समय पर बेशते रहते हैं और लोग तो सस्ते की और ही भागते हैं न अब सोचना यह है कि हम इन बचे हुए टमाटरों का क्या करें हमारे पास तो कोई cold storage भी नहीं है अगले दिन उशा की नानी उससे मिलने आती है प्रणाम नानी कैसी हो आप मैं तो ठीक हूँ तू इतनी परेशान क्यों है उशा नानी को सारी बात बताती ह बस इतनी सी बात पर तुम दोनों परेशान क्यों होते हो जब टमाटर अधिक हो तो उन्हें काट कर जूप में सुखा लिया करो और पूरी तरह सूख जाने पर उनका पाउडर बना लिया करो और पाउडर बाजार में बेचतो अरे वाहनानी बड़ा अच्छा आइडिया उशा और रामलाल ऐसा ही करते हैं और ताजा टमाटर के साथ साथ टमाटर का पाउडर भी बेचना शुरू कर देते हैं जब मार्किट में कभी टमाटर उपलब्द नहीं होते हैं तो उनके टमाटर का पाउडर खूब बिखता है अब हरे टमाटर के साथ हर समय टमाटर का पाउडर देने के कारण उशा एक सफल टमाटर की वेपारी बन चुकी थी सीख इसे कहते हैं आम के आम और गुठलियों के भी दाम पाव भाजी वाली की सफलता सुननदा रामपुर गाउं में अपने पती के साथ रहती थी उसका एक बेटा था श्यामू सुननदा और उसका पती श्यामू को बहुत प्यार करते थे उन्होंने श्यामू को बड़े प्यार से पाला और पोसा था बड़े होने के बाद उन्होंने श्यामू की शादी एक सुन्दर लड़की से की थी जिसका नाम था कमला लेकिन शादी होने के बाद शामू अपनी पत्नी कमला के साथ शहर में रहने लगा और उसने वह एक फैक्टरी में नौकरी कर ली शामू शहर जाने के बाद कभी गाओं वापिस नहीं आया सुननदा और उसके पत्ती ने कई साल ऐसे अकेले ही गाओं में बिताए एक दिन अचानक लम्मी बिमारे के बाद सुननदा के पत्ती की मौत हो गई और वह अकेली रह गई गाओं में किसी के ना होने के कारण शामू अपनी मा को अपने साथ शहर ले आया ये देखकर उसकी पत्नी कमला ने शामू से कहा अजी सुनते हो क्या मा जी हमारे साथ ही रहेंगी हाँ कमला अब मा हमारे साथ ही रहेगी गाओं में अब हमारा कौन है पहले इसे ही खाने के लाले पड़े हुए हैं और अब ये बुडिया भी आ गई देखो अब जो भी हो मा तो हमारे साथ ही रहेगी लेकिन शामू और उसकी पत्नी कमला ये नहीं जानते थे कि दूसरे कमरे में खड़ी सुननदा उन दोनों की बातें सुन रही थी शाम को जब शामू काम से वापिस आया तो सुननदा ने शामू से कहा बेटा ये मेरे कुछ गहने तो बाजार में गिर्वी रख दे कुछ पाव भाजी बनाने का सामान लेया और मुझे एक ठेला खोल दे बाजार बे अरे मा ये आप क्या कह रही हैं आप आराम कीजिए अब आपकी उमर काम धंदा करने की नहीं है अरे बेटा सारा दिन घर पर बैठी करती ही क्या हूँ चार पैसे कमानूँगी तो अच्छा ही है अच्छा ठीक है मा जैसे आप ठीक समझो मैं कल सारे समान का इंतजाम कर दूँगा और शामू ऐसा ही करता है वो अगले दिन अपनी मा के गहने गिर्वी रखकर पावभजी बनाने का सारा समान अपनी मा को लाकर दे देता है और शहर के बाजार में अपने दोस्कामल से बात करके उसकी दुकान के आगे मा का एक पावभजी का ठेला भी लगवा लेता है सुननन्दा अकेले ही पाव भाजी बना कर बेचना शूरू करती है सुनन्दा बहुत स्वादिश्ट पाव भाजी बनाती थी उसके हाथ की पाव भाजी एक बार जो खालेता था वो वापिस दुवारा खाने जरूर आता था धीरे धीरे उसके ग्रहकों की संख्या बढ़ने लगी सभी लोग उसकी पाव भाजी की तारिष करने लगे सुननदा के ग्रहकों में एक लड़की भी थी जो लगाता उसकी पाव भाजी खाने आया करती थी एक दिन उस लड़की ने सुननदा से कहा अरे वा माता जी आपकी पाओ भाजी का तो जवाब नहीं मेरी कम्पनी में मैं आपको पाओ भाजी बनाने का ओडर दे रही हूं और ये लिजिए आपका एडवान्स अरे ये क्या कह रही हो बच्ची क्या सच में हाँ हा माजी ये लिजिए पैसों का चेक वो लड़की एक बहुत बड़ी food supply company की जनरल मेनेजर थी उनकी company अच्छी अच्छी स्वादिष्ट खाने की चीजें supply किया करती थी सुननदा ये सुनकर बहुत खुश हो गई और उसने घर आते ही अपने बेटे को ये खुशकबरी सुनाई देख बेटा मुझे कितना बड़ा order मिला है ये देख चेक भी मिला है देखा कमला तुम ऐसे ही मा से जलती रहती थी मा ने तो कमाल कर दिया तुम्हें कुछ मा से सीखना चाहिए अब कमला को अपनी गलते का एसास हो गया था और उसने सुननदा से हाज जोड़कर माफी मांगी और अगले ही दिन से कमला अपनी सास सुननदा के साथ पावभजी बनाने के काम में लग गई इसलिए कहते हैं सची लगन और महनत से कोई भी किसी भी उमर में सफलता प्राथ कर सकता है उट गाड़ी वाले की सफलता अस्तपुर गाउं में शर्मा जी का एक अनाथाले था उस अनाथाले में शर्मा जी गरी बच्चों को पालते पोस्ते थे अस्तपुर गाउं एक रेगिस्तान के बीचों बीच बसा था इसलिए वहाँ पर कई सारी सुभधाय जैसे सबजी और दूद पहुँचाना मुश्किल था एक दिन शर्माजी पास के गाउं में जाते हैं उस गाउं में खूब सारे खेतों में सबजी उग रही थी और किसानों ने तबेले में गाय और भेंसे पाल रखी थी यह देखकर शर्माजी खुश हो जाते हैं वो एक किसान से बात करते हैं भाई क्या तुम अस्पुर में समान पहुँचा सकते हो तुम्हारे पास तो काफिस सबजीयां है और गाय भेंसे भी है इनका दूद भी तुम बेजते होंगे हाँ साहब बेजते तो हैं लेकिन रेगिस्तान पार करकर उस छोटे से अस्पुर गाउं में भला में क्यों जाओं वहाँ जाने से तो मेरा बहुत नुकसान हो जाएगा और रास्ता भी तो कितना कठिन है रेगिस्तान पार करकर जाना पड़ेगा शर्मा जी उस गाउं के सभी किसानों से बात करते हैं लेकिन कोई भी किसान अस्पुर में सबजियां और दूद की स्प्लाई देने को तयार नहीं होता शर्मा जी निराश होकर अस्पुर वापिस आने लगते हैं तब ही उन्हें एक लड़का दिखाए देता है जो एक खाली उट गाड़ी लेकर जा रहा था शर्मा जी उस लड़के को रोक कर पूछते हैं अरे अरे बेटा रुकना तो क्या तुम इसी गाउं में रहते हो जी नहीं मैं इस गाउं में नहीं रहता मैं तो बस यहां अपनी गाड़ी लेकर आया था कि ताकि दो पैसे कमा सकूँ अच्छा तो तुम काम की तालाश में आहो ठीक है मैं तुमें काम देता हूँ क्या तुम इस गाउं से सबजियां फल और दूद और बागी समान अस्थपुर गाउं पहुँचा सकते हो हाँ हाँ जी सर बिल्कुल मेरे पास तो उंट है और उंट तो रेगिस्तान की सवारी होता है यह तो शेहन शाह है जो रेट में दोड़ सकता है मैं बिल्कुल अस्थपुर आपका समान पहुचाऊंगा शर्मा जी है सुनकर खुश हो जाते हैं और वो उस लड़के की बात एक गाउं के किसान से करा देते हैं जो कि उनको सबजियां और दूद देने को तयार हो जाता है शर्मा जी धेर सारी सबजियां और दूद इत्यादी उस गाड़ी में लाते हैं ताजी सबजियां फल और दूद देकर अनाथाले के सभी बच्चे खुश हो जाते हैं और इधर उस किशोर को उन्ट गाड़ी का काम मिल जाता है अब वो लड़का रोजाना गाओं से फल और सबजियां आजी अस्तपूर के नथाले में सप्लाई करने लगता है केले के चिप्स वाली की सफलता एक गाओं में मीना नाम की एक औरत अपने पती रामो और अपनी बेटी चिंकी के साथ रहती थी रामो और मीना का केले का बहुत बड़ा खेत था वे बड़ी मेहनत से अपने खेत में केले हुगाया करते थे रामो शहर जाकर केले बेचा करता और पीछे से मीना अपनी बेटी चिंकी और अपने घर का खयाल रखती थी चिंकी गाओं के स्कूल में पढ़ने जाती थी सब कुछ सही चल रहा था लेकिन एक दिन सुबह सुबह गाओं में मुन्यादी होने लगी सुनो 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 शहर की मंडियों में केले का दाम आधा कर दिया गया है तो इसलिए आप सभी को निर्देश दिया जाता है कि शहर में केला बेचने जाएं तो दाम कम करकर ही बेचें वरना आपका केला कोई नहीं खरी देगा ये बात सुनकर रामू बहुत चिंतित हो जाता है पहले ही केले के दाम इतने कम मिल रहे थे अब और भी कम करें क्या कमाएंगे हम और क्या बचाएंगे रामू बड़े दुखी मन से ये बात अपनी पतनी मीना को बताता है रामू और मीना अभी ये बात कर ही रहे थे तभी उनकी बेटी चिंकी आकर कहती है मा मुझे बहुत बूख लगी है क्या तुम खाने को कुछ बना दोगी चिंकी की बात सुनकर रामू कहता है अरे बेटा अपनी माँ को तंग करना बंद करो जाओ वहाँ पर बहुत केले पड़े हैं कुछ केले खा कर सो जाओ नहीं पापा, मुझे केले नहीं पसंद मुझे कुछ और खाना है बेटा तुम पिक्ख मत करो मैं अभी तुम्हारे लिए कुछ बना कर लाती है मीना रसोई में जाती है और केलों को काट कर उनके चिप्स बनाती है और चिप्स लाकर चिंकी को खाने को देती है चिंकी बड़ी खुशी-खुशी केले के चिप्स खाती है और कहती है कि मा चिप्स तो बहुत स्वादिष्ट बने है रामू भी अपनी बेटी की बात सुनकर केले के चिप्स खाता है और अपनी पत्नी से कहता है अरे मैं तो गुस्से में भूली गया था हम लोग बच्पन में कितने केले के चिप्स खाया करते थे मीना तुमने वाके यी बहुत स्वादिश चिप्स बनाये है भै कभी कभी हमें भी खिला दिया करो ऐसे ही बिना बोले अपने पती की बात सुनकर मीना को एक आइडिया आता है और वो रामू से कहती है अजी सुनते हो, मन में एक विचार आया है क्यों न कल से हम केले के चिप्स बना कर बेचे केलो की जगा चिप्स के जादा अच्छे दा मिलेंगे अरे वाह मीना, ये आइडिया तो मेरे मन में हाया है नहीं ठीक है, हम कल ही ये काम शुरू करते है अगले दिनु एक बहुत बड़ा स्टोब और कडाही लेकर अपने आंगर में केले के चिप्स बनाना शुरू करते है और खूब सारे केले के चिप्स बनाकर रामु एक ठेले पर गाउ में बेचने निकल जाता है देखते ही देखते मीना के बनाए केले के चिप्स बिग जाते है अब वो दोनों रोज शाम को केले के चिप्स बनाते और सुभे रामू उन्हें बेचने गाउ निकल जाता मीना के बनाए केले के चिप्स इतने स्वाधिश्ट थे कि उनका काम धीरे धीरे चल निकला मैंने कहा था ना आपसे हमें सफलता जरूर मिलेगी अब उन्हें बड़ी-बड़ी कमपनियों से ओर्डरन मिलने लगे और वो दोनों गाउं में केले के चिप्स बनाने की फैक्टरी खो लेते हैं और उसमें गाउं के बाकी लोगों को भी रोजगार देते हैं अब वो लोग काफी धनवान हो चुके थे इसलिए कहते हैं एक अच्छी सोच और समय पे लिया गया निर्णे हमारी जिन्दगी बदल सकते हैं सुंगरपुर गाउं में कुशल सिंग नाम का एक आदमी रहता था वो बहुत ही अच्छा कारीगर था उसे बैटरियों के बारे में अच्छी जानकारी थी उसके काम की सभी लोग तारीफ किया करते थे अरे शर्मा जी क्या हुआ क्यों परिशान हो क्या बताएं वर्मा जी एक कार की बैटरी बिना बहुत तंग करती है अरे शर्मा जी आप कुशल सिंग के पास क्यों नहीं जाते उससे एक बार बैटरी रिपेर कराईए देखिए फिर कैसे काम करेगी शर्मा जी कुशल सिंग के पास जाते हैं और उससे अपनी बैटरी ठीक करवाते हैं ये लीजे सर आपकी कार की बैटरी बिल्कुल ठीक हो गई है अब ये आपको एक साल तक तंग नहीं करेगी एक साल बाद मेरे पास ले आईए और बदल कर दूसरी बैटरी ले जाईए कुशल सिंग का एक बेटा था जगन वो शहर के कॉलिज में पढ़ा करता था वो पढ़ाय लिखाय में अच्छा था लेकिन वो अपने अमीर दोस्तों की नगल भी किया करता था एक दिन जब रात को कुशल सिंग घर पहुंचा तो जगन को उदास देकर उससे पुछा क्या बात है बेटा उदास क्यूं हो क्या सोच रहे हो पापा पापा मेरे सारे दोस्त कारों में आते हैं मुझे भी एक कार ले दीजिये ना मुझे बस में कॉलिज में जाते शरम आती है जगन की बात सुनकर कुशल सिंग सोच में पढ़ जाता है मैं ठहरा एक बैटरी ठीक करने वाला कारिगर अपने बेटे को कार कहां से ला कर दूँ लेकिन इसका दिल रखने के लिए कुछ ना कुछ तो करना ही होगा अगले ही दिन कुशल सिंग अपने दोस्त विजे कबाडी के पास जाता है और उसके पास खड़ी एक पुरानी कार खृद लेता है और रातो रात मेहनत करके उसे एक बैटरी से चलने वाली कार में तब्दील कर देता है और अगले दिन जगन के पास वो कार लेकर आता है जगन बेटा ये लो तुम्हारी कार धन्यवाद पापा लेकिन इसमें पैटरोल कहां डलवाओ बेटा ये कार पैटरोल ये डील से नहीं ये कार बैटरी से चलेगी मैंने इसे चार्ज कर दिया है जाओ निचिन्थो कर जाओ रात को आकर फिर से चार्ज कर लेंगे जगन खुशी खुशी अपनी कार लेकर कॉली जाता है उसकी बैटरी वाली कार देखकर सभी लोग हैरान हो जाते है जगन जब कॉली से वापिस आ रहा था तभी उसे रास्ते में एक बहुत बड़ी गाड़ी खड़ी दिखाई देती है और एक आदमी जगन की कार को हाथ देता है जगन कार रोकर उनसे पूस्ता है सर क्या बात है? कोई परेशानी है? मैं आपकी मदद कर सकता हूं? हाँ बेटा मेरी कार में पेटरोल खदम हो गया है मुझे अपनी फैक्टरी में बहुत ज़रूरी काम से जाना था क्या तो मुझे छोड़ दोगे? हाँ हाँ जरूर अंकल बेटा, शेहर में तो पेटरोल है नहीं, फिर तुम्हारे पस पेटरोल कहां से आया अरे अंकल, मेरी कार बैटरी से चलती है, मेरे पापा ने बनाई है, हमें पेटरोल की कोई ज़रूरत नहीं यह सुनकर वो आदमी बहुत खरान होता है, और जगन से उसका पता पूछ लेता है अगले दिन वो आदमी कुशल सिंग के पास आता है, और उसे बताता है कि वो एक बहुत बड़ा कारों का मैनुफेक्टरर है और उसे कुशल सिंग की बैटरी वाली कार का आइडिया बहुत पसंद आया और वो कुशल सिंग के साथ मिलकर बैटरी वाली कारें मनाना चाता है कुशल सिंग राजी हो जाता है कुशल सिंग का दिमाग और छगन सेठ का पैसा रंग लाता है और उनकी बैटरी की बनी कारें धड़ा धड़ दिखने लगती है और अब कुशल सिंग भी एक आम बैटरी मेकैनिक नहीं कुशल सिंग सेठ बन चुका था चांद नगर में जगन, मगन और छगन तीन दोस रहते थे तीनों एक साथी स्कूल जाते थे और स्कूल के बाद तीनों इकठ़ए ही एक जगा खेलते थे तीनों की दोस्ती पूरे चांद नगर में मषूर थी तीनों दोस्तों में चगन पढ़ाई लिखाई में हमेशा अववल आता था जगन और मगन खेल कूद में अववल आते थे चगन के माता पिता को चगन का जगन और मगन से मिलना अच्छा नहीं लगता था वो हमेशा उससे कहते रहते बेटा इन अवारा लड़कों से दूर रहा करो अपनी पढ़ाई में ध्यान रखा करो पिता जी वह मेरे दोस्त हैं आप उनके पारे में कुछ न कहिए ऐसा कहकर चगन खेलने चला जाता है चगन के माता पिता चगन को पढ़ाई के लिए शहर भीर देते हैं यार चगन तु शहर जाकर हमें भूल तो नहीं जाएगा अरे नहीं नहीं ऐसा नहीं हो सकता तुम दोनों ही तो मेरे दोस्तों और रहोगे अरे कैसे भूल जाएगा इसकी टांगे ना तोड़ देंगे हम अगर इसने ऐसे किया तो पीनों हसने लगते हैं और जगन शहर में पढ़ाई के लिए चला जाता है इधर चांद नगर में जगन वेल्डिंग का काम सीख लेता है और मगन एक वर्कशॉप में मगैनी का काम सीख लेता है जगन और मगन बड़ी महिनत से अपनी अपनी वर्कशॉप में काम करते हैं एक दिन हमेशा की तरह जब वह पुराने मिलने वाली जगा बैठे दे यार मगन कई साल हो गए छगन की कोई ख़बर नहीं आई आँ भूल गया होगा हमेशे है जाकर तभी वहाँ एक सरकारी गाड़ी आगा बिखते है उसमें से छगन निगलता है मुझे पता था तुम दोनों यहीं मिलोगे कैसे हो तुम दोनों अरे वाह तु तो बड़ा साहब बन गया है हाँ मैं इस इलाके का अद्योगिक विकास ओफिसर बन कर आया हूँ तुम दोनों क्या कर रहे हो आज कल जगन और मगन उसे बताते हैं कि वो वेल्डिंग की दुकान पर और बस रिपेर वर्क्शॉप पर काम करते हैं तुम लोग क्यों न अपना बस रिपेर का काम शुरू कर दो लेकिन भाई इसके लिए पैसे कहां से आएंगे मैं तुम्हें सरकारी सहयता दिल वाऊंगा और सरकारी सहयता से वह दोनों बस बोड़ी बनाने का काम शुरू कर देते हैं काफी दिन भी जाने के बाद भी उनके पास कोई बड़ा काम नहीं आता मगन जगन से कहता है अरे आज जगन ऐसा कब तक चलेगा हमें सरकारी पैसा भी तो वापिस करना है तभी एक बस आकर वहां भी हो जाती है अरे भाई ये वर्क्शॉप आपकी है जी हाँ हमारी है अरे पिछले मोड़ पर मेरी बस का एक्सिरेंट हो गया था इसे ठीक कर देंगे आप हाँ हाँ क्यों नहीं जगन और मगन मेहनत करके उस बस की बोड़ी काफी अच्छी बना देते हैं बस बनकर तयार हो जाती है वह दोनों बस वाले को फोन करकर बलाते हैं अरे वाह तुम दोनों ने तो बहुत अच्छा काम किया है वह जगन और मगन के काम से खुश होकर अपनी सारी बसों की बोड़ी बनाने का काम उन्हें दे देता है सीक, महनत थी सफलता की कुझी है एक गाउं में जगन नाम का एक आदमी अपने परिवार के साथ रहता था जगन का बांस का कारोवार था वो गाउं से शहर में एक फैक्टरी में बांस की स्प्लाई क्या करता था उस फैक्टरी में बांस से तरह तरह की चीजे बना करती थी लेकिन जगन को बांस के बहुत ही कम पैसे मिला करते थे जगन चाहता था कि उसके बच्चे पढ़ लिखकर बहुत बड़े ओफिसर बने ना कि उसकी तरह बांस का कारोबार तरे इसलिए उसने अपने बच्चों को एक अच्छे स्कूल में एड्मिशन दिला रखा था लेकिन उसके बड़े बेटे सोनु का पढ़ने में बिल्कुल मन नहीं लगता था वह तो बस बांस के तरह तरह के खिलोने बनाता रहता था जगन उससे बहुत नराज था सोनु आज फिर तुमारे प्रिंसिपल साहब ने मुझे बला कर तुमारी शिकायत की इस बार भी तुमारी कलास में सबसे कम नमबर आये हैं देखो मैं कहता हूँ कि बांस की चीजे बनाना छोड़ो और अपना पढ़ाई में ध्यान दो समय के साथ सा सोनु बड़ा हो गया लेकिन उसका बांस की चीजे बनाने का शौंग नहीं गया वो अब बांस की बड़ी बड़ी चीजे बनाने लगा जैसे बांस के बड़े अच्छे खिलों ने बांस का फरनीचर, मेज, कुर्सी इत्यादी सारी दुनिया में महमारी फैलने के कारण देश में लोकडाउन लग जाता है और शहर की फैक्टरियां बंद हो जाती है और उनका काफी नुखसान होता है वो काफी परेशान हो जाते हैं अब हम क्या करेंगे ये महमारी ना जाने कब खत्म होगी इधर घर में और गाउं में बांस के धेर लगते जा रहे हैं फिक्र मत करो सब ठीक हो जाएगा अरे कमला मुझे अपनी नहीं तुम्हारे इस निकम में बेटे की फिक्र है अगर ऐसा रहा तो कारोबार बंद करना पड़ेगा इसका ना जाने क्या होगा यह सुनकर सोनू कहता है पापा पापा मैंने आपकी समस्या का हल निकाल लिया है चलिए मैं आपको दिखाता हूँ सोनू अपने बाबाब को उनके बांस के गोदाम में लेकर जाता है वहाँ उसके माता पिता देखकर हैरान हो जाते हैं कि वहाँ बांस की कई तरह की मेज, गुस्य और फनीचर बना कर रखा था और वो भी बिल्कुल जैसे शहर की फैक्टरी में बनते थे सोनू अपने पापा से कहता है पिता जी देखिए मैंने कितना अच्छा फनीचर बनाया है अब आप बांस का फनीचर बना कर शहर में क्यों नहीं बेशते जगन को अपने बेटे का आइडिया पसंद आता है लेकिन वो अपने बेटे से कहता है लेकिन बेटा इस काम के लिए पैसा कहां से आएगा और मजदूर कहां से आएंगे और लोगडाउन में हम समान कैसे बेचेंगे पिता जी आप फिकर ना करें मैंने सारा बंदोवस्त कर लिया है मैंने गाउं के कुछ लोगों को बांस का फनीचर बनाने की ट्रेनिंग दी है और आजकल तो सरकार नया काम करने के लिए खूब लोन भी दे रही है और बिकरी की तो आप फिकर बिलकुर मत कीजिए लोगडाउन में हम आउनलाइन अपना फनीचर बेचेंगे जगन अपने बेटे सोनु को ये काम करने की इजादत दे देता है और खुद भी उसके साथ मिलकर बांस का फनीचर बनाने लगता है देखते ही देखते उनका काम चल निकलता है और अब वो शहर में बांस बेचने के बज़ाए गाउं में ही बांस का फनीचर बनाने की फेक्टिय लगा लेते हैं और उनका बनाया फनीचर शहर ले जाकर बेचने लगते हैं अच्छा और सस्ता होने के कारण लोग उनके फनीचर को हाथो हाथ खृत लेते हैं और ओनलाइन भी उनका फनीचर खुब बिखता है आलमगड गाओं में सुरिंदर नाम का एक मजदूर रहता था वो बहुती महंती और इमानदार था वो आलमगड की पत्थर की ख़दानों में काम किया करता था उसके परिवार में उसकी पत्नी और एक बेटी मीरा थी उसकी पत्नी राधा बहुत ही सुशील थी वो घर का काम बड़े अच्छे से संभालती थी और उसकी बेटी मीरा पढ़ने में बहुत होशियार थी मामा देखो देखो मैं फेश से अवल आई हूँ शाबाश बेटा हमें तुम पर बहुत गर्व है हाँ राधा तुम सही कहती हो हमारी जमापूंजी तो हमारी ये बेटी मीरा है हमें इस पे बहुत नाज है सुरेंदर और राधा का सपना था कि वो मीरा को पढ़ा लिखा कर एक बहुत बड़ा इंसान बनाए सब कुछ सही चल रहा था लेकिन एक दिन ख़दार में एक दुरगटना वश सुरेंदर के हाथों पर पत्थर आगिरा जिस कारण सुरेंदर के दोनों हाथ काटने पड़े अब वो कोई काम नहीं कर सकता था उनके उपर मुसीवतों का पहार तूट पड़ा राधा चिंतित हो जाती है कि अब उनका गुजरबसर कैसे चलेगा और मीरा के भिविश्य का क्या होगा बेटा चिंता कैसे ना करूँ घर कैसे चलेगा खाएंगे क्या मुझे तो बहुत चिंता हो रही है इन सबका तेरी पढ़ाई पर क्या असर होगा हमारे सपनों का क्या होगा बेटी कोई बात नहीं मा भगवान सब ठीक करेंगे चलो मा मुझे भूग लगी है कुछ खाने को दो न खाना खाते हुए मीरा को एक आइडिया आया उसने अपनी मा से कहा मा तुम तो कितना अच्छा खाना बनाती हो क्यो ना खाना बेशने का काम शुरू करो हमारे कॉलेज के बाहर एक बुड़ी औरत भी खाना बेशती थी उसका काम बहुत अच्छा चलता था शायद वो अब गाउं चरी गई है पता नहीं आ नहीं रही आज कल बात तो तेरी अच्छी है बुरा आइडिया नहीं है राधा को मीरा का आइडिया अच्छा लगता है और वो अगले ही दिन से ठेले पर कॉलिज के चुराहे पर खाना बेजना शुरू कर देती है राधा के हाथ का बना स्वाद खाना खाकर सभी लोग खुश होते हैं सभी लोग उसके खाने की तारीफ करते हैं तिन पर दिन उसके ग्रहक बढ़ते जाते हैं लेकिन राधा और सुरिंदर सड़क पर खाना बेचना नहीं छोड़ते एक दिन उन दोनों के ठेले के आगे एक धरकारी गाड़ी आकर खड़ी होती है वो लोग हैरान हो जाते हैं उस गाड़ी में से उनकी बेटी मीरा उतरती है जो की एरिये की कलेक्टर बन चुकी थी बहुत खुश होते हैं मीरा राधा से कहती है मां यह सफलता मेरी नहीं यह आपकी सफलता है मैं आज जो भी हूँ आपकी मेहनत की वज़े से हूँ बैंबू बिर्यानी वाले की सफलता मोहन और सुनील बहुत अच्छे दोस्त थे वो दोनों लकड हारे थे वो दोनों जल्दी सुबे जंगल चले जाते और वहां से लकडियां काट कर लाकर गाओं में वेपारियों को बेचा करते थे वो दोनों बहुत मेहनती और इमानदा थे वे दोनों एक दूसरे पर बहुत भरोसा किया करते थे एक दिन जब दोनों जंगल में लकडी काटने काफी अंदर तक चले गए तब सुनील ने मोहन से कहा रे मोहन वो देख तो वहां पर रे क्या हुआ सुनील क्या दिख्या तुझे ऐसा रे वो सामने देख नदी पार क पाता है तुझे बांस पेचने से लकडी से ज्यादा कमाई होती है हाँ ठीक है चल वहीं चलते हैं सुनील और मोहन बांस के जंगल में चले जाते हैं और वहां पर बांस के जुरमुर देखकर बड़े खुश होते हैं वे दोनों जल्दी से तरह तरह के बांस काटते हैं और केसे लाए हो इतने अच्छे बांस, क्या और लाकर दे सकते हो, हाँ सेट जी, आप जितने कई हैं उतने बांस ले आएंगे, लेकिन कहां से लाए हैं ये आपको नहीं बता सकते हम, अच्छा अच्छा ठीक है भाई मुझे क्या लेना है तुम कहां से भी लाए हो, ये पकड़ जो पैसे और कल और बांस ले आना जी सेट जी वो दोनों खुशी खुशी पैसे लेकर घर चले जाते हैं और सुभे जंगल जाने की तयारी करने लगते हैं बांस के जंगल में पहुँचकर वो दोनों तरह तरह के बांस काटने लगते हैं तब ही अचानक बड़े जोर से वो दोनों जंगल में छुपने की जगा की तलाश करने लगते हैं तभी उन्हें वहाँ गुफा दिखाय देती है वो दोनों गुफा के अंगर घुश जाते हैं देखते ही देखते अंधेरा हो जाता है वो लोग आग जला लेते हैं उन्हें बहुत भूप लग रही थी तभी मोहन बोलता है अरे सुनिल ये देख ये बैंबू तो कितने कच्चे और अच्छे लग रहे हैं मैंने सुना है बैंबू की बहुत अच्छी बिर्यानी बनती है चलो आज बैंबू बिर्यानी बनाते हैं और वो दोनों बहुत ही स्वाधिस्ट बैंबू बिर्यानी बनाते हैं जो उन्हें बहुत अच्छी लगती है वो दोनों बिर्यानी खा कर सो जाते हैं और सुभ़े मौसम खुलने पर अपने घर वापिस आ जाते हैं लेकिन बारिश रुकने का नाम ही नहीं ले रही थी इसलिए उन लोगों का जंगल जाना बंध हो गया तब ही एक दिन मोहन सुनिल से कहता है अरे सुनिल घर बैठे बैठे क्या करें भाई चले काम करते हैं हमने जो बैंबू बिर्यानी बनाई थी ना वो बना कर गाउं की मार्किट में बेजते हैं मुझे लगता है लोगों को जुरूर पसंद आएगी वो दोनों खूप सारी बिर्यानी बनाते हैं और गाउं के बजार में बेचने लगते हैं उनके हाथ की बनाई बैंबू बिर्यानी सबको बहुत स्वादिश्ट लगती है अब वो दोनों रोज ही बैंबू बिर्यानी बनाकर गाउं के बजार में बेचने लगे देखते ही देखते उनकी बैंबू बिर्यानी पूरे गाओं में मशूर हो जाती है अब सुनील और मुहन लकड़ हारे नहीं बैंबू बिर्यानी बनाने वाले व्यपारी बन गए थे